Hello students, study medium channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम लोग Jharkhand ANM/GNM का प्रीवियस ईयर का जो पेपर था उसको हम लोग कंप्लीट सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि देख लोग यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस रिपीट होने वाले हैं। हमेशा क्या करते हैं, प्रीवियस ईयर से क्वेश्चंस उठा के आपके पेपर में डाल देते हैं, तो आपको देख लेना बहुत ज़रूरी है। आपको मैं पूरा सॉल्यूशन दूंगा, एक्सप्लेन करूंगा और इससे आपको एक अनुभव हो जाएगा कि एग्जाम का पैटर्न कैसा होता है, क्वेश्चंस कहते कैसे आते हैं, ठीक है। तो वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इस वीडियो में हम लोग करेंगे केमिस्ट्री का फुल सॉल्यूशन। इससे पहले के वीडियो में हमने फिजिक्स का कर दिया था और इसके बाद बायो का होगा, फिर अदर सब्जेक्ट का। तो सारा पार्ट आपको एक साथ देखना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मैं दे रखा हूँ, जाकर देख सकते हो, ठीक है। तो केमिस्ट्री में पहला क्वेश्चन पूछा गया था, महत्वपूर्ण बल सिद्धांत के अनुसार कार्बन यौगिकों का उत्पादन केवल जीवित जैवों के मौजूद अज्ञात प्रकृति के कुछ रहस्यमय महत्वपूर्ण बल के प्रभाव से ही हो सकता है, इसे किसने सुझाया था? किल्वे ने, वर्जेलियस ने, रदरफोर्ड ने या फिर फ्रेडरिक बुलर ने। तो ये जो सिद्धांत था वो किसने दिया था? वर्जिलियस ने, ठीक है। तो answer is option B. Next question है, उदर में स्रावित जठर रस में होता है। ऑप्शन है अम्लीय पीएच, ऑप्शन बी क्षारीय पीएच एंड ऑप्शन उदासीन पीएच। दिए गए विकल्प में कूट के हिसाब से आंसर देना है, केवल थ्री, केवल वन, केवल टू या फिर टू और थ्री दोनों। तो देखो जो उदर में जठर रस होता है उसमें पाया जाता है एच सी एल और एच सी एल की प्रकृति होता है अम्लीय, ठीक है, अम्लीय पीएच। तो केवल वन हो जाएगा, केवल अम्लीय होगा, ठीक है, क्षारीय नहीं हो जाएगा, उदासीन भी नहीं होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, गैसोल निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? ऑप्शन ए अल्कोहल और डीजल का, ऑप्शन बी अल्कोहल और पेट्रोल का, ऑप्शन सी पेट्रोल और मिट्टी का तेल का, एंड ऑप्शन डी अल्कोहल और मिट्टी के तेल का। तो गैसोल जो होते हैं वो अल्कोहल और पेट्रोल के मिश्रण को बोला जाता है गैसोल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत अपघटन की हॉल हेराल्ट विधि का उपयोग निम्नलिखित में से किसके पृथक्करण से किया जाता है? एल्युमिनियम, सोना, कॉपर, चांदी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है एल्युमिनियम, ठीक है। एल्युमिनियम को क्या करते हैं, पहले मेल्ट करते हैं, कितने पे, 950 डिग्री सेंटीग्रेड पे इसको मेल्ट किया जाता है, ठीक है, एल्युमिनियम ऑक्साइड को, और फिर क्या होता है ये आपका प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो aluminium is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से, मैथिल ऑरेंज जो होते हैं इसका सूचक जो अम्लीय विलयन में निम्नलिखित में से कौन सा प्रभाव देगा? तो जो मैथिल ऑरेंज होते हैं ना ये पीएच का जस्ट रिवर्स होते हैं और इसीलिए ये क्या करेंगे, एसिडिक जो विलयन होगा उसको ये लाल कलर देंगे, ठीक है, रेड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जब कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल को गर्म किया जाता है तो ये परिवर्तित हो जाते हैं। ऑप्शन ए नीले रंग में, ऑप्शन बी सफ़ेद रंग में, ऑप्शन सी गुलाबी रंग में एंड ऑप्शन डी हरे रंग में।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सफ़ेद रंग में, ठीक है। कॉपर सल्फेट जब इसका केमिकल सिंथेसिस होता है तो ये प्राप्त होता है और इसको सैलिसिलिक एसिड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल को गर्म किया जाता है तो ये परिवर्तित हो जाता है। ऑप्शन नीले रंग में, ऑप्शन बी सफ़ेद रंग में, ऑप्शन सी गुलाबी रंग में, ऑप्शन ए हरे रंग में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सफ़ेद रंग में, ठीक है। ये नीले रंग का होता है एक्चुअली, जब ये पहले होता है ना तो ये नीले रंग का होता है, और जब इसको हीट किया जाता है, हीटिंग किया जाता है तो ये नीले से क्या हो जाते हैं, वाइट में कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। और इसको बोला जाता है C U S O four into five H two O, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस्पिरिन को निम्नलिखित द्वारा तैयार किया जाता है। ऑप्शन ए सैलिसिलिक अम्ल, ऑप्शन बी सल्फ्यूरिक अम्ल, ऑप्शन सी एसिटिक अम्ल एंड ऑप्शन डी हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। तो एस्पिरिन को प्राप्त किया जाता है सैलिसिलिक अम्ल से, ठीक। केमिकल सिंथेसिस से ये प्राप्त होता है। जब केमिकल सिंथेसिस होता है from salicylic acid through acetylation with acetic anhydride, तो हमें ये प्राप्त होता है एस्पिरिन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है एल्यूमिनोसिलिकेट खनिज एल्यूमिनियम, सिलिकॉन और निम्नलिखित में से किसका बना होता है? तो ये एक खनिज है, ठीक है, और ये किससे किससे मिलकर बना होता है? कार्बन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, हाइड्रोजन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी ऑक्सीजन, ठीक है। एल्यूमिनोसिलिकेट जो खनिज होते हैं वो एल्युमिनियम और सिलिकॉन और ऑक्सीजन से मिलकर बनते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लिटमस विलयन एक पादप से प्राप्त किया जाता है जो कि एक भूरा रंजक होता है, बैंगनी रंजक होता है, पीला रंजक होता है या हरा रंजक होता है। मतलब जो लिटमस पेपर होता है वो बाद में उसका कलर चेंज होता है, लेकिन जब स्टार्टिंग में किसी पादप से उसको निकाला जाता है, प्राप्त किया जाता है, तो वो ओरिजिनल उसका रंग क्या होता है? तो उसका ओरिजिनल रंग होता है बैंगनी, ठीक है, बाद में वो चेंज हो जाता है एसिड और बेस के रिएक्शन में आने से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेल और वसा में विकृत गंधिता निम्नलिखित में से किसके कारण होती है? अपचयन, ऑक्सीकरण, संयोजन अभिक्रिया या फिर प्रतिस्थापन अभिक्रिया। तो ये ऑक्सीकरण अभिक्रिया की वजह से ऐसा होता है, ठीक है। ऑक्सीकरण अभिक्रिया क्या होते हैं? It produce by oxidation of unsaturated fat. ये क्या करते हैं? अनसैचुरेटेड फैट के साथ ऑक्सीकृत हो जाते हैं और फिर ये आपको ये जो गंध होती है ये आपको वहां से मिलती है, ठीक है, विकृत गंधिता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित कथनों में सत्य या असत्य रूप से आपको पहचान करना है। देखो पहला कथन क्या है, जल रागी का अर्थ है जल से स्नेह करने वाला। दूसरा क्या है, जल विरागी का अर्थ है जल से नफरत करने वाला। और तीसरा है कोयले से, कोयले के हानिकारक आसवन द्वारा कोक प्राप्त किया जाता है। तो इसमें से आपको बताना कौन सा सही है कौन सा गलत है, ठीक है। तो ये तीनों के तीनों ही सत्य है, ओके। तो option D is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से, पोटेशियम फेरिसाइनाइड निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? जेल का, अम्ल का, क्षार का या लवण का? तो पोटेशियम फेरिसाइनाइड एक लवण का एग्जाम्पल होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध एथेनॉल जिसको परिशोधित स्पिरिट भी बोला जाता है, निम्नलिखित में से किसके रूप में कार्य करता है? पुनर्जलीकरण अभिकर्मक, ऑप्शन बी कार्बोक्सिलीकरण अभिकर्मक, ऑप्शन सी विकार्बोक्सिकरण अभिकर्मक एंड ऑप्शन डी निर्जलीकरण अभिकर्मक। तो इसमें ये जो वर्क करते हैं ना, एक निर्जलीकरण अभिकर्मक के रूप में वर्क करते हैं, ठीक है, ये एक उत्प्रेरक का काम कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मृदु और शुद्ध लोहे में निम्नलिखित में से किसका मिश्रण से वो कठोर और सुदृढ़ बनाया जा सकता है? हाइड्रोजन, हीलियम, नाइट्रोजन या कार्बन। तो देखो जो हमारे लोहे होते हैं और एल्युमिनियम जो होते हैं वो स्टार्टिंग में जो शुद्ध रूप में होते हैं ना, वो एकदम सॉफ्ट होते हैं, ठीक है, मृदु होते हैं। फिर उसको अगर आप यूज कर लोगे तो फिर वो मजबूती उसमें नहीं आएगी, तो उसको मजबूती देने के लिए उसमें हम लोग कार्बन मिलाते हैं ताकि वो आसानी से आप यूज कर पाओ और ज़्यादा देर वो ड्यूरेबिलिटी हो सके उसकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कोई पादप का रसायन अभिक्रिया के दौरान हाइड्रोजन त्याग देता है तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? अपचयित, गलित, ऊर्ध्वपातित या फिर ऑक्सीकृत। जब कोई भी पदार्थ रसायन अपनी अभिक्रिया द्वारा हाइड्रोजन त्याग देगा तो उसे ऑक्सीकृत बोला जाएगा, ठीक है, ऑक्सीकृत हो गया उसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन कार्बन का अपरूप नहीं है? ग्रेफाइट है, हीरा है, कोयला है, ठीक है। सीसा जो होता है वो खुद एक एलिमेंट होता है तो वो कार्बन का अपरूप नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, सूर्य की उष्मा सूर्य के आंतरिक भाग में होने वाले निम्नलिखित में से किस अभिक्रिया के कारण उत्पन्न होती है? तो नाभिकीय विखंडन नहीं होगा, प्रतिस्थापन अभिक्रिया नहीं होगा, द्विस्थापन नहीं होगा, तो नाभिकीय संलयन इज द गाइडेंस है, ठीक है। नाभिकीय संलयन होता है और उसी से वो उष्मा प्रोड्यूस करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, कार्बन के उस अपरूप का नाम बताइए जो विद्युत का चालन करता है। वेरी सिंपल, वैसे तो यहाँ पे देखो चारकोल, हीरा ये सभी कार्बन का अपरूप है, लेकिन ये विद्युत के कुचालक होते हैं, सुचालक ओनली ग्रेफाइट होते हैं, तो option A is the guidance है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक हैप्टेन में कार्बन परमाणु की संख्या कितनी होती है? हैप्टेन मीन्स क्या होता है, उसमें सेवन कार्बन परमाणु होंगे तो वो हैप्टेन कहलाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, साबुन निम्नलिखित में से किसमें अच्छा झाग नहीं दे पाता है? आसुत जल में, गर्म जल में, भारी जल में नहीं होगा, कठोर जल में is the correct answer. कठोर जल मीन्स क्या होता है? आ, वैसा जल जिसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट मौजूद होते हैं वो जल हार्ड जल कहलाता है। और उसमें क्या करते हैं, जो हमारे साबुन होता है ऐसे झाग नहीं दे पाते हैं, तो उसके कठोरता को ख़त्म करने के लिए हम लोग फिर क्या करते हैं, डिटर्जेंट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। तो कठोर जल में साबुन वर्क नहीं कर पाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रबल अम्ल है? टर्टरिक अम्ल एकदम वीक अम्ल है, साइट्रिक अम्ल भी वीक है, ये सब हम लोग तो खाते हैं ना। एसिटिक अम्ल भी वीक है, सल्फ्यूरिक अम्ल ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, इसका पीएच वैल्यू भी अप्रोक्स जीरो से समथिंग टेंस टू जीरो होता है, ठीक है। तो ये सबसे हार्ड होता है और ये हम लोग खा तो क्या छू भी नहीं पाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अम्ल परिवर्तित कर देता है, पीले लिटमस को नीले में, लाल को नीले में, पीले को नीले लाल में, या फिर नीले को लाल में। बहुत इजी क्वेश्चन है। अम्ल जो करते हैं ना वो नीले लिटमस को लाल में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। और लिटमस स्टार्टिंग में तो वो बैंगनी कलर का होता है, जैसे वो अम्ल के साथ रिएक्ट करेगा तो पहले तो वो लाल दे देगा उसको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, दो हाइड्रोकार्बन्स आपसी संरचना में सी एच टू द्वारा भिन्न हैं तो उन्हें क्या कहा जाएगा? तो उसे सजातीय श्रेणी कहा जाएगा, क्योंकि सी एच टू यही तो हाइड्रोकार्बन्स का मेन टर्म होता है, सजातीय श्रेणी से ये विभक्त होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अक्रिस्टलीय सिलिकॉन में अक्रिस्टलीय सिलिकॉन के निष्कर्षण के दौरान निष्क्रिय सिलिकॉन ऑक्साइड को हटाने में प्रयुक्त होने वाला अम्ल कौन सा है? हाइड्रोक्लोराइड, हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक अम्ल या फिर नाइट्रिक अम्ल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल, ठीक है। हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल और इसमें 25% यूज होता है C H three C O O H, ठीक है। और इसका कितना टेम्परेचर पे ये वर्क करेगी? 60 टू 70 डिग्री सेंटीग्रेड पे ये वर्क करती है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे छोटा अमीनो अम्ल कौन सा है? थायरोसिन, एलानाइन, फेनिल एलानाइन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ग्लाइसिन, ठीक है। ग्लाइसिन जो होता है वो सबसे छोटा अमीनो अम्ल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट पूछा गया था एथेनॉल अम्लीय उत्प्रेरक की उपस्थिति में एथेनॉल के साथ एथेनॉइक अम्ल की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप निम्नलिखित में से किसका निर्माण होगा, ठीक है, ईथर, एथेन, एथिन या फिर मेथेन। तो इसके साथ रिएक्ट कराने पर हमको ईथर प्राप्त होगा अनहाइड्रेट, ठीक है, ether is the correct answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। कार्बोक्सिलिक अम्ल के क्रियात्मक समूह का सूत्र क्या होगा? तो कार्बोक्सिलिक अम्ल जो होते हैं वो सी ओ ओ एच से हम लोग इसको डिनोट करते हैं, ठीक है, ये इसका आ, सूत्र समूह होता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित कथनों की पहचान सत्य और असत्य के साथ करना है, ठीक है। पहला क्या है, आंखों के लोशन में बोरिक अम्ल का प्रतिरोधी के रूप में प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल ये सही कथन है। दूसरा, स्कर्वी की रोकथाम के लिए हाइड्रोफ्लोरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है, नहीं, बिल्कुल गलत है। तीसरा है, कांच के उपकरण की सफाई के लिए क्रोमिक अम्ल का उपयोग किया जाता है, बिल्कुल ये भी सही है। और सिरके का अचार के रूप में परिरक्षक के रूप में प्रयोग किया जाता है, बिल्कुल सही है। तो हमारा एक, तीन और चार सही है, दो गलत है। ऐसा कोई ऑप्शन दिख रहा है? बिल्कुल यहाँ पे है एक सत्य, दो असत्य, तीन सत्य, चार सत्य, तो option C is the correct answer. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है फेरस सल्फेट क्रिस्टल का रंग कैसा होता है? नीला, हरा, सफ़ेद, काला। तो फेरस सल्फेट जो होता है उसका जो क्रिस्टल का कलर होगा वो ग्रीन होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि कार्बन डाइऑक्साइड को चूने के पानी में प्रवाहित किया जाता है तो चूने के पानी का रंग किसमें परिवर्तित हो जाएगा? भूरा रंजक, काला, लाल या सफ़ेद। तो वो चूने के पानी को दूधिया कर देता, कलर सफ़ेद कर देता, ठीक है। तो केमिस्ट्री का क्वेश्चन सही था, केमिस्ट्री को मैंने पूरा अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया, इससे पहले फिजिक्स का भी कर दिया था, इसके बाद बायो का होगा। तो जो नहीं देखें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया, आप जाके देख सकते हो और आप खुद एनालाइज करो क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं, कितना इजी इजी क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके एग्जाम में। तो ऐसे ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो मैंने क्या किया, ऐसे ही क्वेश्चंस का एक प्रैक्टिस सेट बनाया हुआ है 5000 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, जिसमें फिजिक्स भी है, केमिस्ट्री भी है, Biology भी है, पीडीएफ के रूप में है, जो एक नाम मात्र शुल्क के साथ आपको प्रोवाइड किया गया है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। अगर आप उस पीडीएफ को पढ़ लेते हो तो इस एग्ज़ाम के लिए आपको कोई टेंशन नहीं लेना, क्योंकि सारा क्वेश्चंस आपका इसी पीडीएफ से भिड़ जाएगा, ये गारंटी है। क्योंकि आप देख ही रहे हो क्वेश्चंस और एग्जाम का पैटर्न कैसा है। तो सभी लोग जाएं पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए, सभी के साथ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।